नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सभी? अच्छे हैं, सकुशल है। आज हम आपको छठवीं कक्षा के एक पाठ पढ़ाएंगे बच्चों। आप सभी को इस क्लास में सुस्वागत। सोलह पाठ रहा, रही और रहे व्याकरणांश है, आप सभी को मालूम होगा। रोज अपने जीवन में इसका उपयोग करते हैं बच्चों। हाँ, देखिए ये लड़का क्या कर रहा है, सभी को पता है, Kannada में पता है। ಹೇಳಿ ನೋಡೋಣ, ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ಈ ಮಗು? ಆ ಯಹ ಬಚ್ಚ ಖಾ ರಹಾ ಹೈ. ಹ್ಮ್ ಊಟ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ಮಗು. और वह क्या खा रहा है? वह रोटी खा रहा है। क्या खा रहा है? रोटी खा रहा है बच्चों। हम्म रहा है, रहा है। देखिए बच्चा है, बच्चा खा रहा है। क्या खा रहा है? वह रोटी खा रहा है। आपको मालूम होगा कि रहा है का प्रयोग किस तरह करना है। ठीक है, अब इस चित्र को देखिए, ये क्या है बोलिए? कौवा है? नहीं है। कौवे जैसे रहने वाले कोयल है। कोयल, कोयल किसको पता नहीं है? हाँ हाँ, देखिए बच्चों, कोयल क्या कर रहा है? कोयल गा रही है। देखिए यहाँ पर कोयल गा रही है। ಕೋಗಿಲೆ ಹಾಡ್ತಾ ಇರುತ್ತದೆ. हम्म और वह क्या कर रहा है? कोयल क्या कर रहा है यहाँ पर? हम्म वह मीठे गीत गा रही है। क्या कर रही है? वह मीठे गीत गा रही है बच्चों। कोयल गा रही है और मीठे गीत गा रही है। ಕೋಯಲ್ಲು ಹಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಹೇಗೆ ಹಾಡ್ತಾ ಇದೆ? ಸುಮಧುರವಾಗಿ ಹಾಡನ್ನ ಹಾಡ್ತಾ ಇದೆ ಮಕ್ಕಳೇ. इस व्यक्ति को देखिए क्या कर रहा है? हम्म क्या कर रहा है? यह हमारे नाना जी है, आपके भी नाना जी है। ये नाना जी क्या कर रहे हैं? आ रहे हैं। ಹ್ಮ್ ಆನ ಯಾನಿ ಬರುವುದು. ನಾನಾಜಿ ಬರುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಹೌದಲ್ವಾ ಮಕ್ಕಳೇ? हाँ, कहाँ से आ रहे हैं नाना जी? हम्म वे हासन से आ रहे हैं बच्चों। देखिए वे ಹಾಸನ್ से आ रहे हैं। ನಾನಾಜಿ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರಾ? ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರಾ? ಹಾಸನದಿಂದ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಮಕ್ಕಳೇ. रहा, रही, रहे का प्रयोग कहाँ करना है? ये तीनों अपूर्ण वर्तमान काल में आते हैं बच्चों।
हम्म, यह क्रिया का वह रूप है जिससे वर्तमान काल में क्रिया का होना पाया जाए। हम्म, सामान्य क्रिया पर पुरुष लिंग वचनानुसार रहा हूँ, रहा है, रही है आदि लगाने पर अपूर्ण वर्तमान काल की क्रिया बनती है। देखिए बच्चों, ಹ್ಮ್ ಅಪೂರ್ಣ ವರ್ತಮಾನ ಕಾಲದ ಒಂದು ನಿಯಮ ಏನಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಇದು ಕ್ರಿಯೆಯ ಒಂದು ರೂಪ ಆಗಿರ್ತದ. ಹ್ಮ್ ಯಹ ಜಿಸ್ಸೆ ವರ್ತಮಾನ ಕಾಲ ಮೇ ಕ್ರಿಯಾ ಕಾ ಹೋನಾ ಪಾಯಾ ಜಾಯ್, ಅದರಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತದ, ವರ್ತಮಾನ ಕಾಲದ ಕ್ರಿಯೆ ಇರ್ತದೆ. ಓಕೆ, ಸಾಮಾನ್ಯ ಕ್ರಿಯಾ ಪರ್, ಹ್ಮ್ ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ನಾವು ಕ್ರಿಯೆಗಳನ್ನು, ಕ್ರಿಯಾಪದಗಳನ್ನು ಬಳಸಬೇಕಾದ್ರೆ, ರಹ, ರಹಿ, ರಹೆ ಬಳಸಬೇಕಾದ್ರೆ ಹೇಗೆ ಬಳಸಬೇಕು? ಪುರುಷ लिंग वचनानुसार उसका प्रयोग करना चाहिए। हम्म, प्रथम पुरुष, द्वितीय पुरुष और तृतीय पुरुष। आप इंग्लिश में पढ़ते हैं ना, first person I we, second person you you, third person he she it they. ठीक उसी तरह हिंदी में भी क्या है, ऐसे प्रथम पुरुष है और द्वितीय पुरुष है, तृतीय पुरुष है, और उसके लिंग, लिंग और वचनानुसार एक वचन बहुवचन, वचन यानी एक वचन बहुवचन के अनुसार क्या करना है, इन रहा हूँ, रहा है, रही है, इनका प्रयोग करना चाहिए। देखिए सामान्य क्रिया पर पुरुष लिंग वचनानुसार रहा हूँ, रहा है, रही है आदि लगाने पर अपूर्ण काल की क्रिया बनती है बच्चों। ठीक है, जैसे कुछ उदाहरण देखते हैं बच्चों, किस तरह होते हैं अपूर्ण भूतकाल के वाक्य। हाँ देखिए, मैं जा रहा हूँ। देखिए अगर मैं स्त्रीलिंग है तो जा रही हूँ आता है, अगर मैं पुल्लिंग है तो जा रहा हूँ। ठीक है, हम जा रहे हैं, अगर बहुवचन है तो रहे हैं, हाँ हम जा रहे हैं, ನಾವು ಹೋಗುತ್ತಿರುತ್ತೇವೆ। हम्म लड़की जा रही है, ಹುಡುಗಿ ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾಳೆ। यहाँ पर स्त्रीलिंग है, लड़की कौन है, यहाँ स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग में क्या आती है, रही है आती है। देखिए सिर्फ इतना सा याद रखिए, अगर पुरुष है, पुल्लिंग है तो रहा हूँ, अगर स्त्रीलिंग है, लड़की है तो रही है का प्रयोग करना चाहिए, अगर बहुवचन में है तो रहे हैं का प्रयोग करना चाहिए। सिर्फ इतना सा, बहुत ही आसान है बच्चों इनका प्रयोग करना, हर रोज हम अपने जीवन में इसका प्रयोग कर सकते हैं। वाक्य देखिए, वाक्य किस तरह के होते हैं, हुँ? यहाँ पर एक वाक्य है, देखिए, मैं शहर जा रहा हूँ, मैं शहर जा रहा हूँ। हाँ, वाक्य किस तरह बनते हैं देखिए, कर्ता, कर्म और क्रियापद के अनुसार ही वाक्य बनते हैं बच्चों। एक वाक्य बनना है तो उनमें इन तीनों को होना बहुत ही ज़रूरी है। कर्ता और कर्म क्रियापद होते हैं तो ही वाक्य बनते हैं, नहीं तो कर्ता क्रियापद होना चाहिए, नहीं तो कर्ता कर्म क्रियापद होना चाहिए। ये सभी होने से ही एक वाक्य बनते हैं। उदाहरण के लिए मैं खाता हूँ, इसमें क्या है? कर्ता है और क्रियापद है, सिर्फ कर्म नहीं है। और मैं गाता हूँ, इसमें क्या क्या है? मैं यानी कर्ता, गाता हूँ क्रियापद है, एक वाक्य बन गया। मैं पीता हूँ, ನಾನು ಕುಡಿಯುತ್ತೇನೆ, पीना यानी ಕುಡಿಯೋದು। इसमें क्या है? कर्ता है, क्रियापद है। और यहाँ पर देखिए कर्म पद एक है, कर्ता कर्म और क्रियापद से भी वाक्य बनते हैं बच्चों। यहाँ पर देखिए मैं शहर जा रहा हूँ, मैं गाना गा रहा हूँ, मैं खाना खा रहा हूँ, मैं पानी पी रहा हूँ और मैं सिनेमा देख रहा हूँ। देखिए ऐसे बहुत सारे वाक्य हम इससे बना सकते हैं बच्चों। पता चला? यहाँ पर देखिए मैंने कहा ना आपको अंग्रेजी में आप पढ़ते हैं फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, हमारे हिंदी में भी ठीक उसी तरह है। यहाँ पर एक वचन और यहाँ पर बहुवचन, वहाँ पर सिंगुलर होता है और प्लूरल होता है। हमारे हिंदी में यहाँ पर एक वचन और यहाँ पर बहुवचन। प्रथम पुरुष है, द्वितीय पुरुष है और तृतीय पुरुष है। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों हो सकते हैं यहाँ पर। मैं, तू, यह, वह एक वचन में, और बहुवचन में क्या है? हम, तुम, ये और वे। देखिए इसके अनुसार हम क्या कर सकते हैं, वाक्य बना सकते हैं। बहुत ही आसान है। हम छोटे छोटे वाक्य बनाकर अगर संवहन करते हैं तो हमें भाषा पर बहुत ही जल्द प्रभुत्व आ जाती है बच्चों। ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನ ಮಾತಾಡಿ ಸಂವಹನ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಭಾಷಾ ಕೌಶಲ್ಯನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗ್ತದ, ಅದ್ರ ಜೊತೆ ಜೊತೆಗೆ ನಾವು ಭಾಷೆಯನ್ನು ಕೂಡ ಏನು ಮಾಡ್ತೇವೆ, ಬೇಗ ಕಲಿಬಹುದು ಮಕ್ಕಳೇ. ಮೇನ್ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. ಹ್ಮ್ यहाँ देखिए प्रथम पुरुष अगर स्त्रीलिंग है, देखिए दोनों है यहाँ पर। प्रथम पुरुष मैं जा रहा हूँ, अगर पुल्लिंग है तो जा रहा हूँ, अगर स्त्रीलिंग है क्या होती है, पहले कहा था ना मैंने, मैं जा रही हूँ। और द्वितीय पुरुष में तू जा रहा है, अगर स्त्रीलिंग है तो तू जा रही है। तृतीय पुरुष यह वह आता है यहाँ पर, यह स्त्रीलिंग भी हो सकती है और पुल्लिंग भी हो सकती है, वह स्त्रीलिंग भी हो सकती है, पुल्लिंग भी हो सकती है। अगर लड़के को बोलना है तो उसे क्या बोलना है, अगर पुल्लिंग है तो यह जा रहा है, वह जा रहा है कह सकते हैं। अगर स्त्रीलिंग है तो यह जा रही है और वह जा रही है। स्त्रीलिंग के लिए, सिर्फ स्त्रीलिंग के लिए रही का प्रयोग करना है। अगर पुल्लिंग है तो रहा का प्रयोग करना है। सिर्फ इतना सा याद रखिए। अगर बहुवचन है, देखिए अगर बहुवचन है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर रहे का प्रयोग करना चाहिए। गौरवपूर्वक हमें इसका प्रयोग करना चाहिए। हम जा रहे हैं, ನಾವು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ತುಮ್ ಜಾ ರಹೆ ಹೋ, ನೀನು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದೀ. ಏ ಜಾ ರಹೆ ಹೇ, ಇವರು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಏ ಯಾನಿ ಇವರು, ಇವರು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ವೇ ಜಾ ರಹೆ ಹೇ, ಅವರು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. देखिए बच्चों कितना आसान है। ನಾನು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ, अगर लड़की को कहना है तो मैं जा रही हूँ. ಹುಡುಗಿ ಹೇಳ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಾನು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ ಅಂತ ಹುಡುಗಿ ಹೇಳ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಏನು ಹೇಳಬೇಕು? मैं जा रही हूँ बोलना चाहिए। अगर लड़के को कहना है तो मैं जा रहा हूँ बोलना चाहिए। ठीक है, हम सभी मिलकर जाना है, ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡಿ ಹೋಗ್ಬೇಕಾಗಿರ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅವ್ರಿಗೇನು ಹೇಳಬೇಕು? हम जा रहे हैं। ठीक है, पता चला बच्चों? अब आगे चलेंगे। ठीक है, हाँ देखिए यहाँ पर कुछ उदाहरण है, आपके पाठ के अनुसार यहाँ पर उदाहरण है। सिर्फ रही, रहा और रहे का प्रयोग किस तरह करना है। देखिए, मैं गाना गा रही हूँ, अगर लड़की है तो, ಹುಡುಗಿ ಇದ್ರೆ ಏನು ಹೇಳಬೇಕು? ನಾನು ಹಾಡನ್ನು ಹಾಡುತ್ತಿದ್ದೇನೆ ಅನ್ಲಿಕ್ಕೆ ಮೈ ಗಾನಾ ಗಾ ರಹಿ ಹೂಂ. ಅಗರ್ ಲಡ್ಕಾ ಗಾನಾ ಗಾ ರಹಾ ಹೈ ತೋ, ಹುಡುಗ ಹಾಡಕತ್ತಿದ್ದಂದ್ರೆ ಏನು ಹೇಳಬೇಕು? ವಹ ಗಾನಾ ಗಾ ರಹಾ ಹೇ, ಅವನು ಹಾಡನ್ನು ಹಾಡುತ್ತಿದ್ದಾನೆ. ಓಕೆ, ಟೀಕ್ ಹೈ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಹಾಡ್ಲಿಕತ್ತೀವಿ ಕ್ಲಾಸಿನ ಮಕ್ಕಳೆಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಏನು ಹೇಳಬೇಕು ಹಿಂದಿಯೊಳಗ? ಹಮ ಗಾನಾ ಗಾ ರಹೇ ಹೇ, ನಾವು ಹಾಡನ್ನು ಹಾಡುತ್ತಿರುತ್ತೇವೆ. ठीक है, यहाँ पर मैं खाना खा रही हूँ, ನಾನು ಊಟವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. लड़की है तो उसको क्या कहना है? मैं खाना खा रही हूँ। अगर लड़का है तो देखिए वह खाना खा रहा है, यह पुल्लिंग है। रहा आया तो क्या है, वह पुल्लिंग है। इसको आपको स्मृति में रखना चाहिए बच्चों। अगर स्त्रीलिंग है तो रही का प्रयोग करना है, अगर पुल्लिंग है तो रहा का प्रयोग करना है। अगर बहुवचन है किनका प्रयोग करना चाहिए? बहुवचन के लिए रहे का। वेरी गुड बच्चों, रहे का प्रयोग करना चाहिए। देखिए मैं खाना खा रही हूँ और वह खाना खा रहा है, लड़का हो तो। ಹ್ಮ್ ನಾನು ಊಟವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೇನೆ, ಹುಡುಗಿ ಹೇಳ್ಬೇಕಾಗಿರ್ತದೆ. ಹೆಂಗೆ ಹೇಳಬೇಕು? ಹ್ಮ್ ಮೈ ಖಾನಾ ಖಾ ರಹಿ ಹೂಂ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು ಹುಡುಗಿ. ಹುಡುಗ ಆದ್ರೆ ಹ್ಮ್ ಮೈ ಖಾನಾ ಖಾ ರಹಾ ಹೂಂ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು.
वह खाना खा रहा है, ಅವನು ಊಟವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾನೆ. अगर एक वचन है तो खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा है। अगर बहुवचन है तो हम खाना खा रहे हैं, ये वाक्य है ना, हम खाना खा रहे हैं, ನಾವು ಊಟವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೇವೆ, ऐसा बोलना चाहिए बच्चों। मालूम हुआ इसका प्रयोग किस तरह करना है? हाँ, आप सभी समझ गए हैं। एक क्रिया योजन देखेंगे यहाँ पर। हम्म, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। यहाँ पर तीन शब्द है, वही अभी सीखे हैं ना आप, रहा, रही, रहे। इनको क्या करना है? रहा, रही, रहे को आप वाक्य को भरकर अपने अध्यापक और अध्यापिकाओं को दिखाना है। मैं यहाँ भर के लाई हूँ, आप क्या करना है उसको नोटबुक ले लीजिए और कलम ले लीजिए, लिख लीजिए। क्रियाकलाप है ये। अनूप कपड़े बेच रहा है। अनूप कौन है? पुल्लिंग है, इसलिए यह क्या आया है? रहा है। और दूसरा, नीता गाड़ी चला रही है। नीता कौन है यहाँ पर? स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है? पुल्लिंग है नहीं है बच्चों, नीता स्त्रीलिंग है इसलिए रही ही आना चाहिए। नीता गाड़ी चला रही है, ठीक है। और बच्चे आंगन में क्या आता है? खेल रहे हैं। बच्चे बहुवचन, बहुत सारे बच्चे, अगर एक बच्चा है तो रहा है, एक बच्ची है तो रही है, अगर बहुत सारे बच्चे हैं तो उसके लिए क्या प्रयोग करना है? बहुत सारे बच्चों के लिए रहे का प्रयोग करना है। बच्चे आंगन में खेल रहे हैं। आसान है ना बच्चों? अब हम अगला पाठ देखेंगे, सत्रहवीं पाठ। जाएगा, जाएंगे, जाएगी, जाएंगी। देखिए ये भी बहुत आसान है, ये तो भविष्य काल में आता है। हाँ, अब देख लीजिए इस बच्चे को, ये बच्चा क्या कर रहा है? आप सभी जो रोज़ काम करते हैं, कौन-कौन से काम करते हैं अपने घर में? दुकान को जाते हैं, कुछ ना कुछ लाते हैं, कुछ ना कुछ क्या लाते हैं? हाँ, राशन, ठीक है। मनोहर दुकान जाएगा, ಮನೋಹರನು ಅಂಗಡಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತಾನೆ। और वह क्या लाएगा? वह राशन लाएगा। ಹ್ಮ್. ಮನೋಹರನು ಅಂಗಡಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತಾನೆ, ಅವನು ರೇಷನ್ನನ್ನು ತರುತ್ತಾನೆ. ತರುತ್ತಾನೆ भविष्यत काल है। ಹ್ಮ್. ಹೋಗುವನು, ತರುವನು, ये सभी क्या है? भविष्यत काल। ತಂದನು, ಹೋದನು, ये क्या है? भूतकाल है। ಹ್ಮ್. ತರುತ್ತಿರುತ್ತಾನೆ, ಹ್ಮ್, ಹೋಗುತ್ತಿರುತ್ತಾನೆ, ये क्या है? वर्तमान काल है। सिर्फ इतना सही है। हम्म, Kannada जैसा ही है। यहाँ पर एक है, देखिए ये कौन है? आपके चाचा जी है। <laughs> चाचा जी शहर जाएंगे। कहाँ जाएंगे चाचा जी? चाचा जी शहर जाएंगे और शहर जाकर क्या लाएंगे? आपके लिए बहुत सारे खिलौने लाएंगे। क्या लाएंगे? बहुत सारे वे खिलौने लाएंगे। देखिए चाचा जी शहर जाएंगे, काका ಪಟ್ಟಣಕ್ಕೆ ಹೋಗುವರು. ಏನು ತರ್ತಾರೆ ಬರ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ತರುವಾಗ? बहुत सारी ಖಿಲೌನೆ, ಗುಡಿಯಾ ವಗೈರ ಆಟಿಕೆ ಸಾಮಾನುಗಳನ್ನು ತರುವರು. ಹೋಗುವರು, ತರುವರು, जाएंगे और लाएंगे। पता चला बच्चों? ठीक है। हाँ, यहाँ पर महिलाएं हैं, हम्म, क्या कर रहे हैं? बातें तो नहीं कर रहे हो? <laughs> नहीं है, ठीक है। क्या कर रहे हैं? महिलाएं मेला देखने जाएंगी। महिलाएं कहाँ जाएंगे? महिलाएं मेला देखने जाएंगी। ಹೋಗುವರು, स्त्रीलिंग है तो जाएंगी आएगा, अगर पुल्लिंग है तो जाएंगे आएगा। देखिए यहाँ पर भी स्त्रीलिंग पुल्लिंग का असर है। हाँ, देख लीजिए बच्चों बहुत अच्छी तरह से। इसको अगर आप ध्यान में रखते हैं तो बहुत आसानी से आप क्या कर सकते हैं, वाक्यों का प्रयोग हिंदी में कर सकते हैं। वह साड़ियाँ लाएंगी। क्या लाएंगी वो? वो महिलाएं क्या लाएंगी? साड़ियाँ लाएंगी। हाँ, यहाँ पर देखिए ये कौन है? हम्म, आप ही है ना? हाँ, ये तो सरला है, नाम तो बदल चुका है इनका। हम्म, सरला स्कूल जाएगी। कहाँ जाएगी सरला? सरला स्कूल जाएगी। जाएगी क्यों आया? गी यानी यहाँ पर स्त्रीलिंग है। सरला कौन है? स्त्रीलिंग है, इसलिए यहाँ पर जाएगी आ गया। अगर पुल्लिंग है तो क्या होगा? जाएगा। वेरी गुड बच्चों, वहां पर रहा था, यहाँ पर गा है, वहां पर रही थी, यहाँ पर गी है, अंतर इतना सा है। हम्म, वह पुरस्कार जीत कर आएगी। क्या लेकर आएगी? वह स्कूल जाएगी और वह पुरस्कार जीत कर आएगी। ಅವಳು ಪುರಸ್ಕಾರವನ್ನ ಗೆದ್ದುಕೊಂಡು ಬರುವಳು, ಹೋಗುವಳು, ಬರುವಳು। ये तो भविष्य काल है, आपको अच्छी तरह से मालूम हुआ होगा। ये तो सामान्य भविष्य काल में आता है। थोड़ी सी जानकारी आप रख लीजिए इसके बारे में। धातु पर ऊंगा, एगा, एंगे, एगी आदि लगाने से भविष्य काल की क्रिया बनती है। देखिए धाತುವಿನ ಮುಂದ್ಗಡೆ ಊಂಗ, ಏಗ, ಏಂಗೆ और एगी आदि लगाने से क्या होता है? भविष्य काल की क्रिया बनती है। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर है, देखिए क्या है उदाहरण। मैं जाऊंगा, ನಾನು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ। मैं जाऊंगा, ನಾನು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ, भविष्य काल है। मैं जाऊंगा। देखिए छोटे छोटे वाक्य आपको बनाना है। और हम जाएंगे, देखिए यहाँ पर मैं स्त्रीलिंग है तो मैं जाऊंगी आती थी, लेकिन यहाँ पर पुल्लिंग है तो मैं जाऊंगा। हम जाएंगे, बहुवचन है ना, इसलिए यहाँ पर हम जाएंगे। बहुवचन पर क्या लगाना है? बहुवचन अगर आया तो एंगे लगाना चाहिए बच्चों। लड़की जाएगी, देखिए गी।
लड़की स्त्रीलिंग है तो इसलिए यहाँ पर जाएगी आ गया। लड़के जाएंगे, लड़के देखिए बहुवचन है, यहाँ पर पुल्लिंग है लेकिन बहुवचन है। बहुवचन रहने से यहाँ पर क्या हो रहा है? लड़के जाएंगे हो रहा है। देखिए लड़के जाएंगे। और लड़कियां, लड़कियां स्त्रीलिंग है और वह क्या है? बहुवचन है। यहाँ पर लड़कियां, अगर स्त्रीलिंग है तो क्या होता था? लड़की जाएगी होती थी। अगर लड़का पुल्लिंग होता तो एक वचन में होता तो लड़का जाएगा होता था, है कि नहीं? यहाँ पर लड़के बहुवचन है तो लड़के जाएंगे। और लड़कियां स्त्रीलिंग है, बहुवचन है तो यहाँ पर क्या होता है? लड़कियां जाएंगी होता है बच्चों, ठीक है। यहाँ पर भी एक वचन और बहुवचन, स्त्रीलिंग पुल्लिंग, यानी वचनानुसार, लिंग और वचनानुसार क्या होती है, यहाँ पर भी परिवर्तन होता है बच्चों वाक्यों में। यहाँ पर भी प्रथम पुरुष है, द्वितीय पुरुष है और तृतीय पुरुष है। देखिए पहले आप किए थे ना रहा रही रहे में, ठीक उसी तरह यहाँ पर भी इसको अगर आप अच्छी तरह से जान लेंगे तो वाक्य बनाना बहुत ही आसान है बच्चों। ಈ ಒಂದು ನಿಯಮಗಳನ್ನು ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ರಿ ಅಂದರೆ ಈ ರೀತಿಯಾಗಿ ನೀವು ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೆ ಆದರೆ ಮಕ್ಕಳೇ ಬಹಳಷ್ಟು ಸರಳವಾಗಿ ಸುಲಲಿತವಾಗಿ ನೀವು ಹಿಂದಿಯ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಬಹುದು. हाँ देखिए प्रथम पुरुष मैं, तू, यह, वह है ना, और यहाँ पर हम बहुवचन में तुम, ये और वे। देखिए प्रथम पुरुष अगर पुल्लिंग है, देखिए पुल्लिंग है तो क्या होता है? गा, गा का प्रयोग करना है। इतना सा याद रखिए आप, ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಡ್ರಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಕ್ಕಳ. ಮಾತನಾಡುವಂಥ ವ್ಯಕ್ತಿ ಪುಲ್ಲಿಂಗ ಇದ್ರ ಗಾ ಬರ್ತದ, ಅಥವಾ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ ಇದ್ರ ಗೀ ಬರ್ತದ. मालूम हुआ? हम्म? और बहुवचन में होता है तो गे, एंगे आता है, एंगे बहुवचन में एंगे आता है। हम्म? यहाँ पर देखिए मैं अगर पुल्लिंग है तो मैं जाऊंगा, ನಾನು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ. ಹುಡುಗ ಹೇಳ್ಬೇಕಾಗಿರ್ತದೆ ನಾನು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಂತ. ಏನು ಹೇಳ್ಬೇಕು ಅವನು ಹಿಂದಿಯೊಳಗೆ? मैं जाऊंगा। अगर लड़की है तो मैं जाऊंगी। अगर यहाँ पर बहुवचन में तो सभी क्लास वाले बच्चे मिलकर कहीं जाना है तो हम वहाँ पर क्या कह सकते हैं? हम जाएंगे, ನಾವು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. देखिए तू जाएगा, तू जाएगी। देखिए अगर तू पुल्लिंग है तो गा का प्रयोग करना है। ನೀನು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದೀಯಾ। लड़की को बोलना है तो तू जाएगी बोलना है, अगर लड़का है तो तू जाएगा बोलना है। और बहुवचन में तुम जाओगे, ನೀನು ಹೋಗುತ್ತೀಯಾ? देखिए, और यहाँ पर तृतीय पुरुष में यह वह, हम्म, अगर यह स्त्रीलिंग है तो क्या आता है बच्चों बोलिए? हाँ, गी आता है। अगर पुल्लिंग है तो बोलिए, अभी बोली ना मैं, गा। वेरी गुड। अगर बहुवचन है तो एंगे, बहुवचन पुल्लिंग है तो एंगे आती है, अगर बहुवचन स्त्रीलिंग है तो एंगी आती है। इतना सा सिर्फ याद रखना है बच्चों आपको। यह जाएगा पुल्लिंग और यह जाएगी स्त्रीलिंग, लड़की के लिए जाएगी। ಹ್ಮ್, ಹುಡುಗಿಯರಿದ್ರೆ ಅವ್ರಿಗೇನಂತ ಹೇಳಬೇಕು? ये जाएंगी। मालूम हुआ बच्चों? हाँ, देखिए यहाँ पर और एक, वह अगर पुल्लिंग है, ಹ್ಮ್, ಅವರು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅಥವಾ ಅವರು ಹೋಗುವರು. हम्म, जाने वाले कौन है? अगर पुल्लिंग है तो वह जाएगा, गा का प्रयोग करना है। और जाने वाले लड़कियां हैं तो स्त्रीलिंग है तो वह जाएंगी, जाएंगी का प्रयोग करना है। यहाँ पर देखिए बहुवचन, ಅವರು ಹೋಗುವರು, वे जाएंगे। जाने वाले कौन है? पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है? अगर जाने वाले पुल्लिंग है, बहुवचन है, तो उसके लिए हमें क्या प्रयोग करना है? जाएंगे का प्रयोग करना है बच्चों। वे जाएंगे. ಗಂಡು ಹುಡುಗರು ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಎಲ್ಲೋ ಹೊರಟಿದ್ರು ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊಳ್ರಿ. ಅವ್ರೇನು ಹೇಳಬೇಕು? ನಾವು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದೇವೆ ಅಂತ ಹಿಂದಿಯೊಳಗೆ ಹೆಂಗೆ ಹೇಳಬೇಕು? ಹ್ಞೂ, ಅವ್ರು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಒಬ್ಬ ಬಂದು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಹೆಂಗೆ ಹೇಳಬೇಕು? ವೇ ಜಾಯೆಂಗೆ, ಅವರು ಹೋಗುವರು. ಹ್ಞೂ, और अगर लड़कियां जा रही हैं, ಹ್ಞೂ, ಅದನ್ನ ಟೀಚರ್ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಹೇಳ್ಬೇಕಾಗಿರ್ತದೆ, ಹುಡುಗ್ಯಾರು ಹೋಗಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ರೆ ಮಿಸ್, ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಹುಡುಗ್ಯಾರು ಅಂತ. ಹ್ಞೂ, ಅದನ್ನು ಹಿಂದಿಯೊಳಗೆ ಹೆಂಗೆ ಹೇಳಬೇಕು ಮಿಸ್ ಮುಂದೆ ಬಂದು? ಹ್ಞೂ, ಅಧ್ಯಾಪಿಕಾ के पास आकर क्या कहना है? वे जाएंगी, ಅವರು ಹೋಗುವವರು, वे जाएंगी, ऐसा कहना चाहिए बच्चों। ठीक है, इसके बारे में मालूम हुआ? सिर्फ इतना सा है। अगर पुल्लिंग है तो गा लगाइए, अगर स्त्रीलिंग है तो गी लगाइए। इसमें लिंग वचन अनुसार हमें क्या करना है, इसका प्रयोग करना है। बहुवचन पुल्लिंग है तो एंगे, बहुवचन स्त्रीलिंग है तो एंगी। मालूम हुआ? भाषा बहुत ही सरल है, आपको थोड़ी सी जानकारी रखना चाहिए। ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಬೀಳಬೇಡ್ರಿ ಮಕ್ಕಳು, ಭಾಳ ಈಸಿ ಅದ. कुछ उदाहरण देखने से हमें पता चलेगा। समर्थ लखनऊ जाएगा, देखिए पुल्लिंग है इसलिए क्या आया यहाँ पर? गा। समर्थ लखनऊ जाएगा।
रेणुका लखनऊ जाएगी। रेणुका यहाँ पर क्या है? स्त्रीलिंग है, इसलिए जाएगी आ गया। देखिए दो लड़के जाकर जा रहे हैं लखनऊ, उनको कैसे कहना है हिंदी में? राम और लक्ष्मण लखनऊ जाएंगे, एंगे। देखिए पुल्लिंग बहुवचन है तो एंगे का प्रयोग करना है। लता और सीता लखनऊ जाएंगी, हाँ, स्त्रीलिंग बहुवचन है तो यहाँ पर क्या प्रयोग हुआ है? एंगी का प्रयोग हुआ है। पता चला? लड़का है, पुल्लिंग है, एक वचन है तो जाएगा, स्त्रीलिंग है, एक वचन है तो जाएगी, और पुल्लिंग है, बहुवचन है तो जाएंगे। अगर स्त्रीलिंग है, बहुवचन है तो जाएंगी। ऐसे हमें इसका प्रयोग करना चाहिए। और एक उदाहरण देखिए यहाँ पर, सरला मंदिर जाएगी। सरला स्त्रीलिंग है, एक वचन है, जाएगी। राम मंदिर जाएगा। वेरी गुड बच्चों, राम मंदिर जाएगा। लड़के ಬಹುವಚನ है ना, ಹುಡುಗರು ಬಹುವಚನ ಅದ ಇಲ್ರಿ? ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಏನು ಪ್ರಯೋಗ ಮಾಡ್ಬೇಕು ನಾವು? जाएंगे। हम्म, लड़कियां मंदिर जाएंगी। अब ठीक तरह से आपको मालूमात हुई होगी कहाँ हम एगी, एगा, एंगे और एंगी का प्रयोग करना चाहिए। और एक बार मैं बताती हूँ आपको, ध्यान में रखिए। अगर स्त्रीलिंग एक वचन में है कर्ता तो यहाँ पर क्या आती है? जाएगी आती है। अगर पुल्लिंग एक वचन में करता है तो जाएगा आता है। हम्म, अगर पुल्लिंग बहुवचन में है कर्ता तो यहाँ पर जाएंगे आता है। अगर स्त्रीलिंग बहुवचन में है कर्ता तो यहाँ पर क्या आती है? जाएंगी। सिर्फ इतना सा याद रखिए कि लड़कियों के लिए गी, लड़के के लिए गा, बहुवचन लड़के के लिए एंगे, बहुवचन लड़कियों के लिए एंगी। सिर्फ इतना से याद रखने से आसानी से हम वाक्य बना सकते हैं और हम भी सभी की तरह क्या कर सकते हैं, हिंदी में बातें कर सकते हैं बच्चों। वाक्य पूरा कीजिए। देखिए यहाँ पर मैं वाक्य पूरा की हूँ, उसको लिखिए आप, क्या क्या आना है, हम्म, और लिखकर अपने अध्यापक और अध्यापिकाओं को दिखाइए। हम्म, वह दुकान जाएगा, जाएंगे, इसमें कौन सा आता है? जाएगा। वह दुकान जाएगा आता है। जाएंगे क्यों नहीं आते?
हाँ बच्चों, जाएंगे कहाँ आता है? अगर बहुवचन है तो आता है, बहुवचन पुल्लिंग है तो आता है। यहाँ पर क्या है? पुल्लिंग एक वचन है तो यहाँ पर जाएगा। वे खिलौने लाएंगे, वे क्या लाएंगे? वे खिलौने लाएंगे। वे बहुवचन है, यहाँ पर बहुवचन पुल्लिंग है तो यहाँ पर एगा नहीं एंगे का प्रयोग होता है बच्चों। ठीक है, अब देखिए सरला स्कूल जाएगी, कहाँ जाएगी? स्कूल जाएगी। जाएगी ही क्यों आई यहाँ पर, जाएंगी क्यों नहीं आई बोलिए, अब बताइए क्यों नहीं जाएंगी आई यहाँ पर? मैंने जाएगी क्यों लिखी है यहाँ पर, कोई बता सकते हैं? हाँ वेरी गुड। यहाँ पर सरला क्या है, ये एक वचन में है, स्त्रीलिंग है, तो यहाँ पर जाएगी ही आती है। और महिलाएं मेला देखने जाएंगी, जाएगी, इसमें कौन सी आती है? जाएगी आती है? नहीं नहीं नहीं, क्या आती है? जाएंगी आती है, जाएगी नहीं आती, जाएंगी आती है। क्यों? महिलाएं क्या है यहाँ पर? महिलाएं क्या है? ಬಹುವಚನ में ಬಹಳಷ್ಟು ಮಹಿಳೆಯರು, ಮಹಿಳೆಯರು ಅಂದ್ರೆ ಬಹುವಚನ ಹೌದಲ್ಲೋ? ಬಹುವಚನ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಇಲ್ಲೇನಾಗ್ತದ? जाएंगी आती है। हाँ, आप सभी एक गृहपाठ ले लीजिए और 10-10 ऐसे वाक्यों को लिखकर, उदाहरण के रूप में लिखकर अपने अध्यापक और अध्यापिकाओं को दिखाइए बच्चों। मैं आशा रखती हूँ कि आप ज़रूर मेरे इस कक्षा को सार्थक बनाएंगे। अगर आप 2-3 वाक्य बनाते हैं तो कक्षा सार्थक हो सकती है। तो आप बनाइए और जल्द से जल्द हिंदी सीखिए, हिंदी में बातें कीजिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से धन्यवाद बच्चों।